हालो अब्रिवन कैसे हो आप सब भोप करती हूँ आप सब ठीक हो गया अपने अपने घरों में मैं भी ठीक हूँ आज मैं आपके लिए जो सर्दियों का स्पेशल एक डिश मानी जाती है हम लोग बहुत शौक से खाते हैं या गर्मियों में भी हम लोग खाते हैं लेकिन गर् अगर हम डेली रूटीन में जो हम सब खाते रहते हैं उन चीजों को खाने के साथ साथ अगर हम एक्सराइज करें और अपना मलब फिटनेस का धिहान रखें अगर हम तो उससे हमें क्या बैनिफिट्स होंगे तो लेक्सी मैंने अपना समोसा लेके आई हूँ आज बहुत द करने वाले हो लेकिस देखते हैं किसबना कैसा नहीं बना हुआ है है कि मुझण है यह समोसा बरिए में वे बे tast देखते हैं क्या होते क्या नहीं होता है what कैसा है अब अभी तो मैंने उपर वाला पाट लिया है समोसे का जोकी डिलीसियर्स ही होता है लेकिन जो मैं इसका मसाला है वो टेस्ट करने जा रही हूँ जट पेटा सा मसाला है अच्छा है जब हूँ जब बद्यों जब बद्यों जब बद्यों झाल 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 प्राइज में आपको कोई स्नैक्स लेना है तो समोसे से अच्छा कुछ नहीं हो सकता समोसा ही यह कैसा स्नैक्स है जो हर कोई चाहता है हर किसी की घर में आता है और हर कभी खाना पसंद करता है समोसे के बाद अगर कोई चीज बनी है उस दुनिया में अगर आप समोसे के साथ अगर समोसा कहते है ना आलू के बिना कोई सबजी अधूरी होती है जैसे आलू के बिना सब्जी अधूरी होती है न वैसी समोसे के बिना गुलाब जामून अधूरे है जब तक समोसे के साथ गुलाब जामून नहीं होगा तो समझ लो की कुछ नहीं है यह बहुत बड़ा है साइज में और यह उन्होंने मुझे 20 रुपीस का दिया है पर पी मुझे 25 रुपीस को अधूर की अधूर आप जामून अधूरे हैं पर जांग को आप सबसे जब भी समोसा आता है किसी के घर में तो उसके सथ गुलाब जामून आना दिर सब्सके बिना किसी के अधूर सब्सक्रीड पहल नहीं होगी जब समोसे अन्दर आलू है और आलू क साथ गुलाब जामूल है समोसा, आलू गुलाब जामूल यह तीन चीजे यह हैं जो जिसके भीना कोई नहीं रह सकता तो मैंने थोड़ा सा चलो गाइस मैं फिर मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो के साथ कुछी नेक्स्ट के साथ मैं आपके पास आउ फिजिल